नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, प्रैक्टिस सेट 6 है, 5 अभी तक हम अपलोड कर चुके हैं। यदि आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं, वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट आपको प्रश्न मिलेंगे। तो छठे प्रैक्टिस सेट में 30 प्रश्न रखे गए हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आप सभी को पता है, वीडियो को लाइक करना है, जितने भी ग्रुप है शेयर करना है और चैनल को जितने भी ये वीडियो देख रहे हैं सभी को सब्सक्राइब कर लेना है। तो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, जैसा कि पांच वीडियो में हम आपको बताते आ रहे हैं कि यहाँ पर आप आपका आकलन कर सकते हैं कि इन तीस प्रश्नों में आप कितने नंबर ला पा रहे हैं। यदि आप तीस में से तीस नंबर लाएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। तो कमेंट्स के माध्यम से बताइएगा कि तीस में से आप कितने नंबर प्राप्त कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है हमारा, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम है। यहाँ पर देखिए, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम पूछा गया है। समीपस्थ अनुबंधन होगा, नैमित्तिक अनुबंधन, प्राचीन अनुबंधन या फिर चिन्ह अनुबंधन। इस पर एक प्रॉपरली तरीके से वीडियो बनाया गया है, जितने भी सिद्धांत हैं उनके उपनाम के ऊपर एक वीडियो बनाया गया है। यदि आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, काफ़ी वहाँ पर सहायता मिलेगी आपको। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा नैमित्तिक अनुबंधन। याद रखिएगा, क्रिया प्रसूत अनुबंधन को नैमित्तिक अनुबंधन भी कहा जाता है। और भी इसके उपनाम है, जैसे कि इसे आर एस थ्योरी के नाम से जाना जाता है, नैमित्तिक अनुबंधन के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, कार्यात्मक प्रतिबद्धता के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, सक्रिय अनुबंधन के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है और इसे अभिक्रमिक अनुदेशन के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है क्रिया प्रसूत अनुबंधन को। सबसे पहले बात करेंगे कि इसके प्रतिपादक ने किसके द्वारा दिया गया है क्रिया प्रसूत अनुबंधन, तो ये स्किनर के द्वारा दिया गया है। कब दिया गया है, तो ये 1938 में दिया गया है। कब दिया गया है? 1938 में। स्किनर ने किस पर अपना प्रयोग किया था इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो उन्होंने जब पहला प्रयोग किया था वो किया था चूहों पर। कब किया था? 1930 में। दूसरा इन्होंने जो प्रयोग किया था वो किया था कबूतर पर। किस पर किया था इन्होंने दूसरा प्रयोग अपना? कबूतर पर किया था। कब किया था? 1943 में। तो याद रखिएगा, इन्होंने पहला जो प्रयोग किया था चूहे पर किया था 1930 में और कबूतर पर इन्होंने 1943 में अपना प्रयोग किया था। चलिए दूसरे प्रश्न पर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा थॉर्नडाइक के अधिगम के प्राथमिक नियमों में शामिल नहीं। यहाँ पर देखिए, प्राथमिक नियमों में कौन शामिल नहीं है इसके बारे में पूछा गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। साहचर्यात्मक स्थानांतरण का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम या फिर तत्परता का नियम। मैं यदि आपको नहीं पता है, वैसे तो आपको सभी को पता होगा कि जो थॉर्नडाइक ने अधिगम के कितने मुख्य नियम बताए हैं, तीन मुख्य नियम बताए हैं। और गौण नियम कितने बताए हैं? पांच नियम बताए। मुख्य नियम यानी कि जो प्राथमिक नियम है उसी की बात हो रही है। तो तीन नियम इन्होंने बताए हैं, कौन कौन से? अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम और तत्परता का नियम। यहाँ क्या पूछा गया है, कौन सा ये नियमों में शामिल नहीं है, तो वो है साहचर्यात्मक स्थानांतरण का नियम। तो यहाँ पर आपने जाना यहाँ पर आपने जाना कि जो थॉर्नडाइक ने अधिगम का जो मुख्य नियम बताए थे उसके कितने जो मुख्य नियम बताए हैं वो कितने बताए हैं, तीन। तीनों के बारे में आप जान चुके हैं। और पांच जो नियम हैं इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि जो गौण नियम है वो पांच प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? बहु अनुक्रिया का नियम, मनोवृत्ति का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, सादृश्यता का नियम और साहचर्यात्मक रूपांतरण का नियम। जो साहचर्यात्मक स्थानांतरण का जो नियम है ये गौण नियम के अंतर्गत आता है, ना कि मुख्य नियम के अंतर्गत। तो याद रखिएगा यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, पहला वाला होगा। तीसरा प्रश्न, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत किसके अनुकूलन पर बल देता है? ये किसके अनुकूलन पर बल देता है? तर्क, व्यवहार, चिंतन या फिर अभिप्रेरणा। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा व्यवहार। याद रखिएगा अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत व्यवहार अनुकूलन पर बल देता है। यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। चौथा प्रश्न, निम्न में से सामाजिक मूल्य कौन सा? यहाँ पर देखिए सामाजिक मूल्य आपको बताना है कौन सा है। सहायता परक व्यवहार है, प्राथमिक लक्ष्य है, मूल प्रवृत्ति है या फिर आक्रामकता की आवश्यकता है। यहाँ पर सामाजिक मूल्य कौन सा है ये आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर होगा सहायता परक व्यवहार। ये सामाजिक मूल्य के अंतर्गत आता है। और भी प्रमुख सामाजिक मूल्य होते हैं जैसे कि मैत्री भाव, समाजवाद, भाईचारा, टीम भावना, कर्तव्य भावना, सहानुभूति, सहयोग, समाज सेवा, सामाजिक उत्तरदायित्व, सभी सामाजिक मूल्य के अंतर्गत आते हैं जो कि प्रमुख है। तो याद रखिएगा यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, पहला वाला होगा। चलिए पांचवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न है हमारा, पश्य अन्वेषण तथा साधन साक्ष्य विश्लेषण निम्न में से किसके उदाहरण है? यहाँ पर पश्य अन्वेषण और जो साधन साक्ष्य विश्लेषण है ये किसके उदाहरण है ये पूछा गया है। स्वतः शोध के हैं, एल्गोरिदम के हैं, मानसिक वृत्ति के या फिर प्रकार्यात्मक स्थिरता के हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। ये स्वतः शोध, पश्य अन्वेषण तथा साधन साक्ष्य विश्लेषण ये स्वतः शोध के उदाहरण है। स्वतः शोध विधि में व्यक्ति समस्या का समाधान करने के लिए सभी विकल्पों को नहीं ढूंढता है, बल्कि सिर्फ उन्हीं विकल्पों का चयन करके समस्या समाधान करने की कोशिश करता है जो उन्हें संगत प्रतीत होते हैं। और जो पश्य अन्वेषण है और साधन साक्ष्य विश्लेषण है ये इसके दो प्रमुख प्रविधियां हैं। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, यहाँ पर पहला वाला होगा। चलिए, निम्न में से अधिगम में योगदान देने वाले मनोवैज्ञानिक कारकों में कौन सा शामिल नहीं है? प्रश्न ये भी इंपॉर्टेंट है। अधिगम की इच्छा है, प्रेरणा है, रुचि है या फिर विषय वस्तु का स्वरूप है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विषय वस्तु का स्वरूप। विषय वस्तु का स्वरूप अधिगम में योगदान देने वाले मनोवैज्ञानिक कारकों में शामिल नहीं है। अधिगम की इच्छा, प्रेरणा, रुचि, साथ ही साथ बुद्धि, अभिवृद्धि, परिपक्वता, व्यक्तित्वता, ये सभी अधिगम में योगदान देने वाले मनोवैज्ञानिक कारक है। तो ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर फोर्थ वाला होगा। सातवां प्रश्न है, थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को किस शीर्षक से सिद्ध किया है? प्रश्न इंपोर्टेंट है यहाँ पर। थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को किस शीर्षक से सिद्ध किया है? संज्ञानात्मक अधिगम, अधिगम के प्रयास एवं भूल, संकेत अधिगम या फिर स्थान अधिगम। चार विकल्प हैं, सही आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा अधिगम के प्रयास एवं भूल का जो सिद्धांत है इसे शीर्षक से सिद्ध किया है। इस सिद्धांत को संबंधवाद या फिर उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत भी कहते हैं। यदि आपको नहीं पता तो ध्यान दीजिएगा, इस सिद्धांत को संबंधवाद या फिर उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? बी वाला होगा। आठवां गिरोह अवस्था किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास से संबंधित है? सोलह से उन्नीस वर्ष एवं नैतिकता, तीन से छः वर्ष एवं भाषा, आठ से दस वर्ष एवं सामाजिकता या फिर सोलह से उन्नीस वर्ष एवं संज्ञानात्मकता। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा आठ से दस वर्ष एवं सामाजिकता। गिरोह अवस्था आठ से दस वर्ष एवं विलंब विकास सामाजिकरण से संबंधित है और आठ से दस वर्ष की जो आयु होती है उसमें बालक अपने समूह का सक्रिय सदस्य बन जाता है, जो कि किशोरावस्था में चरम पर पहुंच जाता है। और जो गिरोह अवस्था होती है ये सामाजिकरण से संबंधित होती हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो तीसरा वाला होगा। नवा प्रश्न है, निम्न में से कौन सी बाद की बाल्यावस्था के बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है? प्रश्न को दोहरा लेते हैं। निम्न में से कौन सी बाद की बाल्यावस्था के बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है? भविष्य की योजना की सूझबूझ, विज्ञान की काल्पनिक कथाओं में अधिक रुचि, बढ़ती हुई तार्किक शक्ति या फिर काल्पनिक भयों का अंत। चार विकल्प हैं, सही आंसर क्या होगा? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा भविष्य की योजना की सूझबूझ। भविष्य की योजना की सूझबूझ बाल्यावस्था के बाद की अवस्था अर्थात किशोरावस्था की बौद्धिक विशेषता नहीं है, क्योंकि किशोरावस्था में बालक अपने भविष्य की योजनाओं के प्रति चिंतित रहता है, जिसके कारण वह तनाव में रहना तनाव में रहता है, ना कि वह अपने भविष्य की योजनाओं के प्रति सूझबूझ प्रदर्शित करता है। तो यहाँ जो विशेषता होगी ये सामान्य प्रौढ़ावस्था की हो सकती है। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला होगा। चलिए, इनमें से कौन मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंध है? यहाँ पर देखिए वो कौन सा मनोवैज्ञानिक है जो भाषा विकास से संबंध रखता है? पावलोव, बीने, चॉम्स्की या फिर मास्लो। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा चॉम्स्की। याद रखिएगा ये मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंध रखते हैं। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। ग्यारहवां प्रश्न है, एक छात्र पढ़ रहा है, उसका नाम लेकर किसी ने बुलाया, निम्न में से किस संवेदना द्वारा वह छात्र अपनी अनुक्रिया प्रकट करेगा? दृष्टि संवेदना, स्पर्श संवेदना, ध्वनि संवेदना या फिर प्रत्यक्षणा संवेदना। किस प्रकार वो अपनी अनुक्रिया प्रकट करेगा इसके बारे में आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर होगा ध्वनि संवेदना। याद रखिएगा ज्ञानेंद्रियों के द्वारा व्यक्ति अपने होने वाले प्रभाव को संवेदना कहते हैं। और यदि कोई छात्र पढ़ रहा है और उसका नाम लेकर कोई व्यक्ति बुलाता है तो सर्वप्रथम वह हाँ में जवाब देगा, अर्थात वहाँ अपनी अनुक्रिया ध्वनि संवेदना के माध्यम से प्रकट करेगा। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा? तीसरा वाला होगा।
बारहवां प्रश्न है, शैक्षिक सुधारों में प्रभावी विकेंद्रीकरण तभी संभव होगा। कब संभव होगा? यहाँ पर देखिए तीन विकल्प दिए हैं, उसके बाद चार विकल्प आपको देखने को मिलेंगे, यानी कूट में आपको आंसर देना है। प्रश्न को इस तरह रखेंगे कि चार विकल्प भी आपको देखने को मिले। पहला यहाँ पर विकल्प है कि जब खंड व संकुल संदर्भ केंद्रों की भागीदारी बढ़े तब संभव होगा, स्थानीय संदर्भ व्यक्ति उपलब्ध हो तब संभव होगा, या फिर अध्यापकों के पास संसाधन और प्रासंगिक सामग्री भी मौजूद हो तब संभव होगा। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, कूट में आपको आंसर देना है। पहला वाला सही होगा, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा विकल्प यहाँ पर सही होगा। तो यहाँ पर देखिए शैक्षिक सुधारों में प्रभावी विकेंद्रीकरण के बारे में पूछा गया है कि ये कब संभव होगा। तो ये पहला, दूसरा और तीसरा जो तीनों विकल्प हैं इसके द्वारा संभव हो सकता है। शैक्षिक सुधारों में प्रभावी विकेंद्रीकरण तभी संभव होगा जब खंड व संकुल संदर्भ केंद्रों की भागीदारी बढ़े, साथ में स्थानीय संदर्भ व्यक्ति उपलब्ध हो और अध्यापकों के पास संसाधन और प्रासंगिक सामग्री भी मौजूद हो। साथ ही साथ स्थानीय स्तर पर ग्राम शिक्षा समिति, महिला संगठन, गैर सरकारी संगठन या फिर अन्य संगठनों समितियों की सक्रिय सहभागिता बढ़े तब शैक्षिक सुधारों में प्रभावी विकेंद्रीकरण संभव होगा। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला होगा। अगला प्रश्न है हमारा, सूक्ष्म शिक्षण चक्र का प्रथम पद होता है। यहाँ पर देखिए प्रथम पद पूछा गया है सूक्ष्म शिक्षण चक्र का, प्रतिपुष्टि, शिक्षण योजना बनाना या फिर प्रस्तावना। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि सूक्ष्म शिक्षण के जो जन्मदाता है वो किसे माना जाता है, तो याद रखिएगा ये ए डब्ल्यू एल एन को सूक्ष्म शिक्षण का जन्मदाता माना जाता है। यहाँ पर प्रथम पद पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा योजना बनाना। सूक्ष्म शिक्षण चक्र का जो प्रथम पद होगा वो योजना बनाना होगा। यहाँ पर तीसरा वाला जो विकल्प होगा वो आपका सही होगा। चौदहवां प्रश्न, कौशलों के स्थानांतरण के लिए कौन सा उपयोगी है? यहाँ पर देखिए कौशलों के स्थानांतरण के लिए कौन सा विकल्प उपयोगी है। कौशल अंतरण एक गति है ना कि उद्देश्य, रेखी अभिक्रमक, शाखी अभिक्रमक या फिर तैयारी और अर्जन। यहाँ पर चार विकल्प हैं, इसके माध्यम से आपको सही आंसर का चयन करना है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा कौशल अंतरण एक गति है ना कि उद्देश्य, ये कौशलों के स्थानांतरण के लिए उपयोगी है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, यहाँ पर पहला वाला होगा। अगला प्रश्न है पंद्रहवां, अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? विक्टर ब्रूम, मास्लो, हर्जबर्ग या फिर स्किनर। याद रखिएगा जो अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत दिया गया है वो विक्टर ब्रूम के द्वारा दिया गया है। कब दिया गया है? तो ये दिया गया है उन्नीस सौ चौंसठ में। याद रखिएगा अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत विक्टर ब्रूम द्वारा उन्नीस सौ चौंसठ में दिया गया है। अगला प्रश्न है, अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान किस परिवार से संबंधित है? व्यक्तिगत सामाजिक अंतःक्रिया, सूचना प्रक्रियाकरण या फिर व्यवहार परिमार्जन। यहाँ पर अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान के बारे में पूछा गया है कि ये किस परिवार से संबंधित है, तो ये सूचना प्रक्रियाकरण से संबंधित है। याद रखिएगा ब्रूस आर जोयस तथा मार्शवेल ने अपनी पुस्तक मॉडल ऑफ टीचिंग में शिक्षण प्रतिमानों के कितने भाग बताएं या फिर कितने भागों में बांटा है? तो उन्होंने चार भागों में बांटा है। एक बार फिर सुन लीजिए, ब्रूस आर जोयस तथा मार्शवेल ने अपनी पुस्तक मॉडल्स ऑफ टीचिंग में शिक्षण प्रतिमानों को चार भागों में बांटा है। अब चार भाग कौन कौन से? अंतः प्रक्रिया स्रोत, सूचना प्रक्रियाकरण, व्यक्तिगत स्रोत प्रतिमान और चौथा है व्यवहार परिवर्तन स्रोत प्रतिमान। अब चार आपने यहाँ पर भाग देखे जिसमें सूचना प्रक्रियाकरण तो आपको देखने को मिला, लेकिन अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान आपको वहाँ पर सुनने को ना ही देखने को मिला। तो मैं आपको बता दूं ये सूचना प्रक्रियाकरण के अंतर्गत आता है, या कह सकते हैं कि इन चार प्रकारों के प्रतिमानों को पुनः कई विभागों में विभाजित किया गया है। जैसे कि सूचना प्रक्रियाकरण की हम बात करें तो इसे कितने भागों में बांटा गया है? तो इसे भी चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? चार भागों में। निष्पत्ति संपत्ति प्रतिमान, अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान, आगमन प्रतिमान और जैविक विज्ञान प्रक्षा प्रतिमान, ये चार भागों में बांटा है, जो कि ये सूचना प्रक्रियाकरण के अंतर्गत आता है या फिर ये इस परिवार से संबंधित है। कौन? अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा होगा? तीसरा वाला। सत्रहवां प्रश्न है, संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम है। यहाँ पर देखिए संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम पूछा गया है। चार विकल्प आपके सामने हैं। सबसे पहले आपको वीडियो को पुश करना है, चारों विकल्पों को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद आपको आंसर देना है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ब्लूम ने शिक्षण के उद्देश्यों के कितने क्षेत्र बताए या फिर कितने क्षेत्रों में विभाजित किया है। तो उन्होंने तीन क्षेत्रों में विभाजित किया है। पहला है संज्ञानात्मक क्षेत्र का उद्देश्य, दूसरा है भावात्मक क्षेत्र का उद्देश्य और तीसरा है मनोगत्यात्मक क्षेत्र का उद्देश्य। यहाँ पर संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम पूछा गया है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि संज्ञानात्मक क्षेत्र के उद्देश्यों को इन्होंने कितने भागों में विभाजित किया है, कब किया है। तो याद रखिएगा ब्लूम ने वर्ष उन्नीस सौ ब्लूम ने वर्ष 1956 में संज्ञानात्मक क्षेत्र के उद्देश्यों को पुनः क्रमशः छह भागों में विभाजित किया। कितने भागों में? छह भागों में। अब उनको क्रम में जमाना है तो क्रम किस प्रकार से बताए हैं? पहला है ज्ञान, दूसरा है अवबोधन, तीसरा है अनुप्रयोग, चौथा है विश्लेषण, पांचवा है संश्लेषण और छठा है मूल्यांकन। ये सही क्रम है संज्ञानात्मक क्षेत्र का। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? यहाँ पर फोर्थ वाला होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा अठारहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी अच्छे शिक्षण की विशेषता नहीं है? स्वेच्छाचारी, जनतांत्रिक, सहानुभूतिपूर्ण या फिर वांछनीय सूचनाएं देने वाला। यहाँ पर अच्छे शिक्षण की विशेषता कौन सी नहीं है पूछा गया है, तो आपका राइट आंसर होगा स्वेच्छाचारी। ये अच्छे शिक्षण की विशेषता नहीं होती है। जनतांत्रिक, सहानुभूतिपूर्ण और वांछनीय सूचनाएं देने वाला, ये तीनों ही एक अच्छे शिक्षण की विशेषता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सी एक अच्छे शिक्षण की विशेषता नहीं है, तो वह है स्वेच्छाचारी। यहाँ पर पहला वाला विकल्प है आपका सही होगा। समावेशीकरण की सफलता के लिए आवश्यक है क्षमता निर्माण का अभाव, अभिभावकों की भागीदारी का ना होना, अलगाव या फिर संवेदनशीलता। यहाँ पर समावेशीकरण की सफलता के लिए क्या आवश्यक है इसके बारे में आपको बताना है, तो इसके लिए संवेदनशीलता आवश्यक है। यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही होगा। निम्न में से कौन सा संवेग का तत्व नहीं? यहाँ पर देखिए कौन सा संवेग का तत्व नहीं है पूछा गया है। व्यवहारात्मक, दैहिक, संज्ञानात्मक या फिर संवेदी। तो ये होगा हमारा संवेदी। याद रखिएगा संवेदी संवेग का तत्व नहीं होता है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर फोर्थ वाला होगा। अगला प्रश्न है, अधोलिखित में गणित संबंधी अधिगम अक्षमता को कौन सा पद परिभाषित करता है? यहाँ पर देखिए गणित संबंधी अधिगम अक्षमता के बारे में पूछा गया है। निरस्ता संबंधी दोष, पठन दोष, गणना दोष या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। सही विकल्प का आपको चयन करना है, तो यहाँ पर आपका सही विकल्प होगा गणना दोष। यहाँ पर गणित संबंधी अधिगम अक्षमता के बारे में पूछा गया था, तो यहाँ पद कौन सा होगा? गणना दोष होगा। यदि विकार के बारे में पूछा जाता तो उसके बारे में आपको सभी को पता है, वो डिस्कैलकुलिया है। इसमें बच्चा गणना करने में असमर्थ होता है, चिन्हों को समझने में उसको कठिनाई होती है, उसे दिशा का ज्ञान नहीं होता है, तो ये किस विकार में होता है? डिस्कैलकुलिया में होता है। और यदि किस पद को परिभाषित करता है ये पूछे तो ये गणना दोष के पद को परिभाषित करता है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, कोहलर यह सिद्ध करना चाहते थे कि सीखना तेईस सौ प्रश्न थोड़ा त्रुटिपूर्ण है, तो जिस प्रकार से मैं प्रश्न को पढ़ रहा हूं उसी प्रकार से आपको आंसर बताना है। कोहलर यह सिद्ध करना चाहते थे कि सीखना एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति पशु से श्रेष्ठ है, स्वायत्त या यादृच्छिक क्रिया है, संज्ञानात्मक समकार्य है या फिर पारिस्थितिकी के विभिन्न अंगों का प्रत्यक्षीकरण है। यहाँ पर चार विकल्प हैं, सही विकल्प का आपको चयन करना है। सही आंसर होगा कोहलर यह सिद्ध करना चाहते थे कि सीखना संज्ञानात्मक समकार्य। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, किसी भी नई भाषा को सीखने के लिए कहाँ से प्रारंभ किया जाना चाहिए? अक्षरों व शब्दों के मध्य साहचर्य से, वाक्यों के निर्माण से, शब्दों के निर्माण से या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा अक्षरों व शब्दों के मध्य साहचर्य से। किसी भी नई भाषा को सीखने के लिए अक्षरों व शब्दों के मध्य साहचर्य से प्रारंभ किया जाना चाहिए। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, संकल्पनात्मक परामर्श के जन्मदाता। यहाँ पर देखिए संकल्पनात्मक परामर्श के जन्मदाता के बारे में पूछा गया है। विलियम्स है, थॉर्न है, रोजर्स है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा थॉर्न। थॉर्न संकल्पनात्मक परामर्श के जन्मदाता। यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, छात्रों के अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु सबसे प्रभावी विधि। यहाँ पर देखिए सबसे प्रभावी विधि पूछी गई है। छात्र के अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु उसके माता-पिता को सूचित करना, छात्र को दंडित करना, उसे नजरअंदाज करना या फिर अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाना तथा उपचारों का सुझाव देना। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा छात्र के अवांछित व्यवहारों के संशोधन हेतु जो सबसे प्रभावी विधि होगी वो अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाना तथा उपचारों का सुझाव देना होगा। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला होगा। सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ, यहाँ पर सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ पूछा गया है विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे, मजबूत आवश्यकता वाले बच्चे, एकांगी आवश्यकता वाले बच्चे या फिर मृदु आवश्यकता वाले व्यक्ति। यहाँ पर सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ पूछा गया है तो इसका अर्थ होता है चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स, यानी कि विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। यहाँ पर जो पहला वाला विकल्प होगा ये आपका सही होगा। सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ होता है चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स, अर्थात विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, जो संबंध स्किनर का चूहों से एवं थॉर्नडाइक का बिल्लियों से था वही संबंध कोहलर का था। यहाँ पर पूछा गया है कि स्किनर ने किस पर अपना प्रयोग किया था, चूहों पर किया था, थॉर्नडाइक ने बिल्लियों पर किया था, लेकिन कोहलर ने किस पर अपना प्रयोग किया था ये पूछा गया है। बंदरों पर किया था, कुत्तों पर, मुर्गियों पर या फिर वन मानुष पर। तो आपको मालूम होगा इन्होंने वन मानुषों पर अपना प्रयोग किया था। और कोहलर ने कौन सा सिद्धांत दिया था, तो इन्होंने अंतर्दृष्टि सूच का सिद्धांत दिया था और अपना जो प्रयोग किया था वो वन मानुषों पर किया था। यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही होगा। अधिगम का पठार, यहाँ पर देखिए अधिगम का पठार बताना है। अधिगम की समाप्ति है, अधिगम में अवरुद्ध वर्धन है, अधिगम में दोष है या फिर अधिगम में अवरोध है। तो यहाँ पर अधिगम का पठार के बारे में पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा अधिगम में अवरुद्ध वर्धन। यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। अंतिम प्रश्न है, द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म नामक पुस्तक के लेखक है। यहाँ पर जो पुस्तक दी गई है इसके लेखक कौन है? पावलोव है, स्किनर है, हल है या फिर थॉर्नडाइक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, आपको इसके बारे में पता भी होगा कि जो पुस्तक लिखी गई है ये स्किनर के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म जो पुस्तक है इसके लेखक कौन होंगे, तो वो स्किनर होंगे। यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। तो आज के जो तीस प्रश्न थे वो यहीं पर समाप्त होते हैं। आज के वीडियो आपको कैसा लगा, आई होप हम आशा करेंगे कि आपको तीस में से तीस अंक प्राप्त हो, लेकिन फिर भी आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है कि आपको इसमें कितने अंक प्राप्त हुए। तो जल्दी ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।